नमस्कार, मैं हूँ सिंधु और Sindhu Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सब्जी जो Paneer ki sabji है। इसमें ना हमने लहसुन डाला है, ना प्याज डाला है और ना ही हमने दही डाला है और ना इसमें हमने घी, काजू कुछ भी नहीं डाला। ये सब्जी आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, जिससे आपको इसका न्यू ट्रिक पता चलेगा कि सब्जी हमने कैसे बनाई है, इतना गाढ़ा और इतना स्वादिष्ट सब्जी जो देखने मात्र से ही पता चल जाता है। तो चलिए इधर उधर की बातें ना करें, सीधे आते हैं अपनी सब्जी बनाने पे। तो गैस के ऊपर हमने एक जाली रख दिया है और उसमें हम 3 से 4 टमाटर रख के अच्छे से भून लेंगे। चिमटे की मदद से इधर उधर करते हुए अच्छे से भूनेंगे। जब ये चटकने लगेगा इसका स्किन, तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा टमाटर पक चुका है और हमने 1.5 लीटर दूध लिया है, ये गाय का दूध है। तो इसमें हमने थोड़ा सा विनेगर डाल करके पनीर बना लिया है और अब इसे हम फ्रेश पनीर से ही अपनी सब्जी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए पनीर हमारा घर का ही है और अपने हिसाब से यहाँ पर हम छोटे-छोटे पीसेस करेंगे। आप चाहें तो बड़े भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम छोटे-छोटे ही पीसेस करेंगे क्योंकि इस तरीके की सब्ज़ी हमें बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए छोटे चौकोर इस तरीके के हमने पीसेस कर लिए है। अब इसको हम क्या करेंगे कि साइड से रख लेते हैं और जब तक कि हम अपना टमाटर जो है वो हम छील लेते हैं। जो ये काला वाला हिस्सा है इसे निकाल करके टमाटर बिल्कुल फ्रेश इस तरीके का कर लेंगे। और आप चाहें तो हाथों से इसे कुचल लें या फिर ये वैसे तो ये पक चुका है, लेकिन हम इसे चाकू की मदद से इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे और मिक्सी के जार में डाल करके इसे दरदरा ही पीसेंगे। इसका फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना है। अभी हम आपको दिखा रहे हैं कि हमें किस तरीके का पेस्ट बनाना है। यहाँ पर देख सकते हैं दरदरा ही पेस्ट हमें बनाना है। गैस पे रखेंगे कढ़ाई और उसमें 1 से 1.5 चम्मच हमने सरसों का तेल यूज किया है। आपके घर में जो भी तेल खाया जाता हो उसे आप यूज करें, वरना आप घी में भी बना सकते हैं। और इसे उलटते पुलटते यानी कि पनीर के छोटे-छोटे पीसे हमने डाल लिए हैं, तो उसे हम स्पैचुला की मदद से इस तरीके का कलर जब हो जाएगा तो उलटते पुलटते निकाल लेंगे। और जब हमारा पनीर देखिए ये कैसा कलर आ गया है, हल्का सा ब्राउन करेंगे, ज़्यादा करेंगे तो ये पनीर हमारा हार्ड हो जाएगा। सेम कढ़ाई में हम आधे चम्मच जीरा, 2 तेज़पत्ता और 2 से 3 लाल मिर्च डालेंगे, थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे और टमाटर का जो हमने ये दरदरा पेस्ट बनाया है वो डाल करके अच्छे से इसे हम भूनेंगे। जब इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा तो इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच जीरा पाउडर और आधा से भी कम हम यहाँ पर गरम मसाला डाले हैं। 1 चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, वैसे ये तीखा नहीं होता।
थोड़ा सा हींग डाले हैं और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे और इन सारी चीज़ों को स्पैचुला की मदद से चलाते हुए पकाएंगे। ध्यान रखेंगे यहाँ पर गैस की फ्लेम हमारा स्लो है और स्लो पे ही हमें मसाले को भूनना है। जब मसाले का कलर इस तरीके का हो जाए यानी तेल ऊपर आ जाए तो कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके हम डाल देंगे। कसूरी मेथी अगर इस तरीके की सब्जी बनाओ और डालो तो इतना टेस्टी, इतना बढ़िया फ्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो जब मसाले भून जाए तो इसमें पानी डाल देना। वैसे हम मिक्सी के जार में ही पानी डाल के निकाल लिए हैं और सब्जी में डाल करके इसे हम अच्छे से पका लेंगे। अब देखिए मसाले का कलर चेंज हो चुका है तो साइड से कर लेते हैं और गैस पे एक फ्राई पैन रखेंगे और इसमें 2 चम्मच हम देसी घी डालेंगे। ये ट्रिक जो है आप ज़रूर अपनाइएगा, इससे हमारी सब्जी में जान आ जाती है, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। 1 चम्मच बेसन डालेंगे और गैस के फ्लेम को आपको दिखाई दे रहा है स्लो ही है, तो सो स्लो आंच पर ही हम इसे भूनेंगे और बहुत ही अच्छे से इसे हम पका लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है। अब इसे क्या करेंगे कि मसालों में इसका हम तड़का लगा देंगे, जिससे हमारी सब्जी बहुत ही गाढ़ा बनके तैयार होगा और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। एक बार इस ट्रिक को ज़रूर अपनाइएगा और बना के और तब कमेंट करिएगा कि आपकी सब्ज़ी किस तरीके से बनी है। तो इस तरीके से चलाते हुए जब हमारे मसाले अच्छे से मिल जाएंगे, इसमें देखिए कहीं इसमें फुटके वगैरह कुछ भी नहीं है और बहुत ही अच्छे से हमारे मसाले पक चुके हैं। तो इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा। 1 से 2 मिनट तक हम इसे पकाएंगे जिससे इसमें एक अच्छी उफान आ जाए। अब इसमें हम डाल देंगे अपना पनीर जो कि हम फ्राई करके रखे हुए हैं। इस तरीके की सब्ज़ी आप जब भी बनाओगे इतना अच्छा बन के तैयार होता है, हम आपको बता नहीं सकते। ऐसे ही सब्ज़ी के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद आप देखें जो भी सब्ज़ी हम बनाएंगे तो सबसे पहले आपके पास इसका नोटिफिकेशन जाएगा और बहुत ही अच्छा सब्ज़ी बन के तैयार होगा। आप हमें ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप देखिए यहाँ पर सब्ज़ी कितना बढ़िया बन के तैयार हो गया है। तो इस तरीके से सब्ज़ी हम निकाल लेते हैं और अगर हमारी सब्ज़ी अच्छा लगे यानी हमारी वीडियो अच्छा लगे तो हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अभी हम आपको दिखाते हैं ये कितना गाढ़ा इसका जो रसी बना है वो बना है, बिल्कुल बेसिक मसालों से हमने बनाया है। तो इस तरीके की सब्ज़ी आप ज़रूर बनाइएगा और आगे हम फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you.